अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक खुशबाश होंगे। तो जी after a long long time एक लॉन्ग वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। शॉर्ट्स में अपलोड करती रहती थी ताकि हमारा आपस में कनेक्शन बना रहे, लेकिन फिर भी कोई इतने ज़्यादा व्यूज़ तो नहीं आ रहे। तो वेलकम बैक करते हैं अपने आप को अपने काम पर। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, थंबनेल से तो आप लोगों को पता लग ही गया होगा, how I organize my spices and my kitchen. मतलब स्पाइसेस से ही किचन बनता है, बर्तन तो ऑर्गेनाइज हो ही जाते हैं। और ये जितनी खप डालते हैं ना, तो आप लोगों ने आ, मेरी वीडियो देखी होगी कुछ माह पहले जब हमने किचन को रेनोवेट कराया था नए सिरे से। तो असल में ऐसा होता है कि जब हम एक बने बनाए किचन को रेनोवेट कराते हैं ना, तो उसके अंदर वो चीज़ें नहीं बन पाती जो एक नए सिरे से किचन में बनती हैं। मतलब बनाया तो नए सिरे से ही था, लेकिन ऐसे नहीं किया था कि बिल्कुल ही मलिया मेट <laughs> कर दिया था। कुछ कैबिनेट्स जो थे उनको पुराने वालों को रिन्यू कराया था, मतलब आगे से, और जो बेस थी ना, मतलब बेस नहीं लाई हमने। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं मतलब जो नई टेक्निक की आ चुकी हैं, तो वो बग़ैर बेस हिलाए क्रिएट ही नहीं हो सकती। तो हमने जितना हो सका जितना हो सका क्रिएट करने की कोशिश की, जो हमारे डिज़ाइनर थे उनके साथ बातचीत कर करके। तो यहाँ पे इन बातों को बताने का मकसद ये है कि हर किचन डिफरेंट होता है, तो उसकी ऑर्गेनाइजेशन भी डिफरेंट होती है। हमारा शेयर करने का मतलब ये होता है कि मैंने अपनी किचन में अपने हिसाब से ये काम किया, अगर आपको यही अच्छा लगता है तो आपको भी थोड़ा आइडिया मिल जाएगा और आप भी ये कर सकते हैं। तो जी बात थी बर्तनों से शुरू के कहाँ पहुँच गई। बर्तन तो जी मोटी मोटी चीज़ होते हैं, ऑर्गेनाइज़ हो जाते हैं, वो हमने कर लिए। उसके बाद फिर रमज़ान शरीफ आ गया तो मैं स्पाइसेस को ऑर्गेनाइज़ नहीं कर सकी। और देखें आपको मैं ये दराज दिखा रही हूँ, हमने जो काउंटर शेल्फ़ बनवाई है ना, जो कि मूवेबल भी है, उसको नीचे व्हील्स भी लगे हुए हैं, तो उसमें ये जो रैक बनाया, मतलब दराज बनाया बड़ा सारा, इसको मैंने एज ए स्पाइसेस यूज़ करना है। वैसे तो जो चूल्हे के नीचे वाले थे उनको मैंने एज ए स्पाइसेस यूज़ करना था, लेकिन फिर मुझे याद आया कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट भी आ जाती है और स्पाइसेस हीट से ख़राब होते हैं, मतलब नमी भी नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा हीट भी नहीं होनी चाहिए। और वैसे भी वो दराज जो था ना, वो स्पाइसेस में पूरा नहीं आ रहा था, कोई सी भी किस्म की जो डब्बी शब्बी थी ना, वो उसके अंदर सही बैठ नहीं रही थी, तो उसको हमने कटलरी दराज बना दी, वो भी मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। स्पाइसेस को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए मुझे काफ़ी सारी चीज़ों की ज़रूरत थी, जो कि मैंने दराज से ऑर्डर की, जैसे कि ये टैग हैं जो कि मैंने अपने डब्बों के ऊपर लगाने हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के डब्बे। पहले भी आप देखें हर चीज़ डब्बे में ही है, लेकिन मैं चाहती थी कि नया किचन बने तो नए नए बॉक्सेस हों और उनको एक तरह से मैं ऑर्गेनाइज़ करूँ, वो हिले भी ना। तो ये मैंने एक ग्रे कलर का मंगवाया है ऑर्गेनाइज़र, ये मैं बाद में आपको तफसील से दिखाती हूँ। और यहाँ पर ये देखें इस बॉक्स में आए हैं मेरी काफ़ी सारी डब्बियाँ जो कि मैंने एक तरह की मंगवाई हैं। अब ये देखें इनका साइज़ नॉर्मल है, मतलब बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन स्पाइसेस जब हम लोग घर में लाते हैं तो ज़्यादा सारे लेकर आते हैं।
किलो के हिसाब से, आधा किलो के हिसाब से तो छोटी छोटी डब्बियों में नहीं आ सकता। और अगर हम हर दफ़ा बड़ा डब्बा खोल के डालेंगे तो वो भी पॉसिबल नहीं होता। तो छोटियों में तो शिफ्ट करना ही पड़ता है। तो इस तरह से हमारे स्पाइसेस रखने की जगह डबल हो जाती है किचन में। मतलब एक पेंट्री हाउस हो, पेंट्री या पेंट्री के नाम पे कुछ कैबिनेट्स हों, जिसके अंदर जो है वो बड़े डब्बे हों और एक जो है वो मिनिमल दराज हो, आप खोलें और एक ही नज़र में आपको सब जो है नज़र आ जाएँगे ये स्पाइस पड़ा हुआ है और ये उठा के डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने सारी डब्बियों को धो के खुश्क होने के लिए रख दिया था। अच्छा तो मेरा दराज जो है ना वो डीप है। तो मैंने उसको जब खोला ना तो मुझे ऊपर से नज़र आना है मतलब डब्बियों के ढक्कनों से नज़र आना है। तो मैंने इनके ढक्कन पे लगाने वाले जो हैं वो स्टिकर्स दराज से मंगवाए और क्योंकि इनकी येलो कैप थी तो मैंने ब्लैक स्टिकर्स मंगवाए। अब उसके ऊपर लिखने का मुझे मसला हो रहा था, कुछ लिखे हुए भी थे स्पाइसेस, लेकिन वो बारह मसाले भी बारह मसाले नहीं होते हमारे घरों में, बहुत ज़्यादा मसाले होते हैं। आप काउंट करें कम से कम भी पच्चीस तीस मसाले होंगे और जो कि आपको नज़र भी आ जाएंगे अभी मेरे दराज में जब इनके ऊपर मैं लिख के रखूँगी। तो अब बारी आती है इस ऑर्गेनाइज़र की। ये असल में हमारी अलमारियों के लिए दराज ने ऑर्गेनाइज़र बनाए हैं, जिसके अंदर वो कहते हैं कि आप अपने अंडरवियर्स रखें, अंडर गारमेंट्स वगैरह रखें। तो ये मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैंने कहा इसके अंदर डाल के मैं अपनी डब्बियाँ रखूँगी ताकि वो फ़िक्स रहें। और अगर मैंने उसको इस तरह से फ़िक्स नहीं किया ऑर्गेनाइज़र के अंदर, वैसे मैं दराज खोलूँगी तो वो हिलती जुलती रहेंगी और गिर जाया करेंगी। तो ये मैंने अपना दिमाग लड़ा के <laughs> ये ऑर्गेनाइज़र मंगवाया और डब्बी भी उस साइज़ की मंगवाई कि जो उसके अंदर पूरी आ जाए। और फिर मैंने एक जो है वो सिल्वर मार्कर ख़रीदा, उसके अंदर उसके ऊपर लिखने के लिए कि ब्लैक के ऊपर सिल्वर से नज़र आएगा। इस सिल्वर की भी स्टोरी बहुत ज़्यादा है। तीन दफ़ा मैं ख़रीदने गई हूँ, कभी वाइटनर लेकर आई हूँ, कभी वाइट मार्कर लेकर आई हूँ, फिर जाके ये सिल्वर वाला आइडिया दिमाग में आया और ये इसके ऊपर चला है। अब सब डब्बियों के अंदर मैंने मसाला झाट डाल दिए हैं और आप लोगों के सामने सब स्टिकर्स के ऊपर सॉरी स्टिकर जो हैं वो मैंने लगा दिए हैं। तो अब लिखना शुरू करते हैं। अब आप मसाले अपने घर में काउंट करना शुरू कर दीजिएगा। तीस भी थोड़ी मैंने बताए होंगे, मतलब इतने ज़्यादा होते हैं। नॉर्मली लोग कहते थे बारह मसाले होते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं। ये आपको अपने घर के दराज खोलने से ही पता लग जाएगा। जी आजकल बड़ी गर्मी पड़ रही है, इस शदीद गर्मी में खड़े होकर <laughs> मैंने इसके ऊपर लिखा है, क्योंकि मोस्टली किचन में चूल्हे का काम हो ही रहा होता है। अगर नहीं हो रहा होता तब तो पंखा चला लेते हैं, और अगर हो रहा हो तो फिर पंखा चलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, वो गर्म हवा से जैसे बंदा पंखा बंद ही कर दे। तो जबकि मैंने सब कुछ लिख लिया है, अब मैं आपको दिखाती हूँ इसकी फुल लुक। तो ये जी खुलता सिम सिम हो गया है। अब आप बताएं कितने मसाले हैं, ख़ुद आप लोगों ने काउंट करके बताना है कि ये कितने ज़्यादा हैं। जो मैंने ऑर्गेनाइज़र मंगवाया था, ये छत्तीस वाला ऑर्गेनाइज़र, ये भी पूरा नहीं आया और।
जब मैं रखने लगी हूँ तो मुझे पता लगा कि ऑर्गेनाइज़र से तो बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। तो मेरे घर में जो खाली बॉक्सेस थे ना, ट्रांसपेरेंट से या किसी भी तरह के आए हुए या ये बास्केट्स वगैरह थी, उनमें मैंने फिर चीज़ें रखनी छोटी छोटी डब्बियाँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो कलर्स वाली डब्बी है, पीछे लास्ट में मैंने बेकिंग आइटम्स रखे हैं और जो ग्रीन बास्केट आपको नज़र आ रही है उसके अंदर मैंने सुक्रॉल क्यूब्स और सारे अपने कलर्स रखे हैं, जितने भी फूड कलर्स होते हैं। सबसे आगे मैंने रखा है ये रेड डब्बों में नमक, मिर्च और हल्दी, जो कि फटाफट से उठा के यूज़ करनी होती है। और फूड कलर्स भी आपको पता है कितने सारे होते हैं, जिनको बेकिंग का शौक़ है उनके लिए तो ज़्यादा सारे कलर्स होते हैं, वरना रेड, ग्रीन और येलो से काम चल जाता है। आप ये देखें, कसूरी मेथी है, सफ़ेद तिल है, अजवाइन है, सफ़ेद मिर्च का पाउडर है और चिया सीड्स हैं, और ये सब चीज़ें जो है वो मैंने अलग में रख दी। मतलब मैंने इस तरह से इसको रखा है कि बड़ा सा दराज़ है, जैसे मैं इसे बाहर खींचूँगी ना तो ये चीज़ें जो है ना वो डब्बियाँ हिलेंगी नहीं। जिस जिस बॉक्स में मैंने उनको फ़िट किया है ना वो अपनी जगह पे फ़िक्स रहेंगी। ये देखें, मैं आपको बंद और खोल करके दिखाती हूँ, वो फ़िक्स है, अपनी जगह पे हिली नहीं है। और ऊपर लिखने का मकसद ये, जैसे आपको नज़र आ रहा होगा कि दराज डीप है तो खोलते साथ ही फर्स्ट साइड में पता लग जाता है कि क्या क्या चीज़ पड़ी हुई है। अब ये जो मेरे साइड वाले दराज हैं, रैक्स हैं जो, इनके अंदर भी मसाला जात पड़े हुए हैं। बिरयानी मसाला, हलीम मसाला, निहारी मसाला, टिक्का मसाला, इतने तो ये वाले मसाले होते हैं। तो और इस तरफ जो है वो मैंने सॉरी सॉसेज रखी हैं, और अगर कुछ बच गया बच गया है मतलब ग्रीन टी, तो अभी नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि मैंने अपना टी कॉर्नर जो है वो कैसे डेकोरेट किया और उसके लिए मैंने कितना कुछ मंगवाया है। अपने शौक़ की बात होती है, मेरा शौक़ है किचन को ऑर्गेनाइज़ करना और मुझे ऑर्गेनाइज़र्स हर किस्म के बहुत ज़्यादा पसंद हैं। किचन के हों या वाशरूम से रिलेटेड हों या कबर्ड से रिलेटेड हों, तो मैं अपनी सारी सेविंग्स जो है ना वो अपने ऑर्गेनाइज़र्स पर लगाती हूँ। ये आपको मेरी आने वाली वीडियोस में पता लग जाएगा। अभी देखें यहाँ पे भी जो कटलरी दराज है आ, उसके अंदर भी सारी खच मची हुई थी, तो ये मैंने चुटकी बजाई और इसको हमने पूरा जो है वो सेट कर दिया। जहाँ पे मैं रोलिंग पिन रखती हूँ उसके नीचे मैं टिश्यू बिछा देती हूँ, क्योंकि आटा वगैरह ज़ाहिर है उसे लगा होता है। और ये देखें सब कुछ सेट है। इसी तरह से मैं आपको नीचे वाला दराज दिखाती हूँ, इसमें भी हर तरह के स्पून्स वगैरह सब कुछ पड़ा हुआ है। यूट्यूब पे बेतहाशा वीडियोस हैं जिसके अंदर वो बताते हैं कि मैंने अपने स्पाइस कैसे ऑर्गेनाइज़ किए, तो मैंने भी आप लोगों को इसलिए बताया था कि आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया हो जाए। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। इतनी गर्मी में वीडियो बनाना, एडिट करना और फिर पंखा बंद करके उसके ऊपर वॉइस ओवर करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो ये मेरा पेंट्री दराज है, इसी की लुक के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त लेती हूँ। तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वैसे अगर आपके पास भी कोई सजेशन हो तो आप लोग भी मुझे दे सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।